नमस्कार, आइए आज हम देखते हैं सांख्यिकी का भाग दो। इसमें जब हम पढ़ेंगे तो जो हम माध्य विचलन पहले पढ़ चुके हैं उसके बाद उसमें और क्या है वो देखेंगे। तो आइए देखते हैं कि आज हम क्या-क्या चीजों को पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले जो हमने पहले पढ़ चुके हैं उनके थोड़ा सा दोहरान करेंगे और उसके बाद जो मुख्य काम हमारा है जानने का वो है mean deviations for grouped data, यानी जो वर्गीकृत आंकड़े हैं उनके द्वारा माध्य विचलन कैसे निकाला जाए ये हम जानेंगे। तो देखते हैं पहले हमने क्या-क्या चीजों की जानकारी हमें होना बहुत जरूरी है। प्रकीर्णन माप, मेजर्स ऑफ डिस्पर्सन, हमने पढ़ा था कि माध्य, माध्यिका और बहुलक से सारी जानकारियां नहीं मिलती हैं, इसलिए हमें प्रकीर्णन की माप की जानकारी होना बहुत जरूरी है और जिसे चार प्रकार से पता कर सकते हैं। हमारे कोर्स में अभी तीन प्रकार हैं, जिसमें परिसर के द्वारा हो सकता है या माध्य विचलन के द्वारा, मीन डेविएशन के द्वारा, और तीसरा हम बाद में पढ़ेंगे मानक विचलन के द्वारा यानी स्टैंडर्ड डेविएशन के द्वारा। अभी जो परिसर के द्वारा पता करते हैं उसमें अधिकतम मूल्य माइनस न्यूनतम मूल्य करके पता कर सकते हैं। अवर्गीकृत आंकड़े अर्थात जो वर्गों में नहीं है, जो रो डाटा है, एक लाइन में डाटा लिखे हुए हैं, अगर हमें उनका माध्य विचलन निकालना हो तो हमने मुख्य रूप से तीन प्रकार पढ़े थे। एक कल्पित माध्य के द्वारा जिससे बहुत कम निकाला जाता है, मुख्य रूप से माध्य और माध्यिका के द्वारा निकाला जाता है। तो हमने पढ़ा था कि अगर माध्य के द्वारा निकालना है तो x माइनस एक्स बार का निरपेक्ष मान, उसका मॉडुलस निकाल करके फिर उसमें नंबर ऑफ डाटा से डिवाइड करके हम पता कर सकते हैं। इसी तरह से माध्यिका का जब निकालना होता है तो एक्स आई माइनस एम करके और एन से भाग, यानी जितने भी आंकड़े हमारे पास हैं उससे भाग करके हम जो माध्य विचलन है वो पता कर सकते हैं। इसके बाद अब आगे हम आज सीखेंगे कि अगर हमें वर्गीकृत आंकड़े हों तब हम कैसे निकालें। तो आइए देखते हैं।
सबसे पहले तो वर्गीकृत आंकड़े किसे कहते हैं? यहां बड़ा सुंदर सा हमारे पास एक सांख्यिकी में जो डाटा बनाने वालों ने बनाया है कि जब हमारे पास आंकड़े बहुत ज्यादा हो जाए या जब हमारे पास कुछ ऐसे डाटा हों जो बार-बार रिपीट हो रहे हों, तो ऐसे में हमें उनको अगर वर्गीकृत करके लिख देते हैं तो बहुत आसानी हो जाती है। जैसे अगर एक कक्षा में 60 विद्यार्थी हैं, हमने उनके सभी के गणित में कितने कितने अंक आए हैं इसका एक डाटा तैयार किया। अब 60 विद्यार्थियों का डाटा अगर हम एक लाइन में लिखने लगेंगे तो 4-5 लाइनें लग जाएंगी। फिर उसको देखना, उसको जोड़ना, कई बार ऐसा लगता है पता नहीं कैसे होगा। वहीं हमने ये देखा कि किस विद्यार्थी के कितने कितने अंक आए हैं। कई अंक ऐसे होते हैं जो बार-बार आ रहे होते हैं, इसलिए जो अंक आए हैं उन्हें लिख करके कोई अंक मान लो किसी विद्यार्थी के 40 नंबर आए, अब 40 मान लो 10 विद्यार्थियों के आए, तो 40 40 40 10 बार लिखने के बजाय हमने लिख दिया कि भाई 40 10 के आए, काफी है, बजाय 10 बार लिखने के। 50 आए 5 विद्यार्थियों के, 50 लिख करके लिख दिया आगे 5, जिसको कि हम बारंबारता कहते हैं। अर्थात जो वर्गीकृत आंकड़े हैं उसमें x और f इसका बड़ा महत्व है। कई बार ऐसा होता है, मान लो अंक 0 से और 60 तक के बीच में बहुत ज्यादा आ गए, तब भी हम पूरा लिखने के बजाय कि पूरा पेज भर गया, फिर हम उसको बांट लेते हैं। एक काम करते हैं, 0 से 10 तक कितने विद्यार्थियों के आए, 10 से 20 तक कितने विद्यार्थियों के आए, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60, इस तरह से भी हम उनका वर्ग अंतराल निकाल करके फिर पता कर सकते हैं। लेकिन इन दोनों कंडीशन में एफ बड़ा निश्चित होता है, शांत रहता है। जो वर्ग अंतराल हो या कोई अंक हो, वो कितने विद्यार्थियों के आए हैं यह हमें बारंबारता से पता लग जाता है। जहां तक x की बात है, यदि अंक कम है तब तो हमने सीधे अंक लिख दिए, और अगर अंकों में बहुत ज्यादा है तो हमने वर्ग अंतराल के रूप में लिख दिया। लेकिन वर्ग अंतराल में लिखने के बाद भी हमें उसका x निकालना होता है, है ना। तो सबसे पहले हम ये देखें कि वर्गीकृत आंकड़े दो तरह के होते हैं। पहला असतत बारंबारता बंटन के द्वारा, यानी डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें केवल x और f होता है। लेकिन दूसरा जो कंटिन्यूअस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन भी होता है, सतत बारंबारता बंटन, उसमें हमें वर्ग अंतराल दे रखा होता है और वर्ग अंतराल देने के बाद जब हम वर्ग अंतराल के द्वारा उस बारंबारता सारणी को बना लेते हैं तब वो कहलाती है सतत बारंबारता बंटन। इन दोनों में अच्छी बात क्या है कि वर्ग अंतराल भी अगर हमने निकाला तो उसके वर्ग अंतराल का मध्य बिंदु x होता है और x निकालने के बाद ही हम वापस जब इसी में आ जाते हैं असतत बारंबारता बंटन में, तभी हम आगे माध्य, माध्यिका या बहुलक पता करते रहे हैं दसवीं क्लास तक और ग्यारहवीं क्लास, दसवीं क्लास तक आप लोगों ने इसको बहुत अच्छी तरह से पढ़ा हुआ है। जैसे जब आपने वर्ग अंतराल पढ़े थे, आपने दो तीन तरीके से माध्य निकाला होगा। वर्ग अंतराल का मध्य बिंदु निकाल करके x आ गया और जब x और f हो गया तब आपने माध्य निकालने के लिए दो तरीके अपनाए होंगे। पहला सिग्मा एफ एक्स बटा सिग्मा एफ, सीधा सीधा एफ को एक्स से गुणा कर दिया। बाद में विचलन मेथड भी पढ़ा होगा और सबसे बढ़िया मेथड आपने जो शॉर्टकट मेथड, जिसको लघुत्तर मेथड कहा जाता है, लघुत्तर विधि कहा जाता है, वहां आपने पढ़ा होगा ए जमा सिग्मा एफ यू बटा सिग्मा एफ गुणा एच। इस तरह से हम आसानी से उनका माध्य निकाल सकते हैं। तो माध्य निकालना इस सतत बारंबारता हो या असतत बारंबारता हो, ये हमारा मुख्य रूप से टारगेट होता है। अब मान लो मैंने माध्य तो निकाल लिया, जो विचलन होता है, हमने पढ़ा था कि विचलन जो है वो इस तरह से निरपेक्ष मान में आ गया, लेकिन जो विचलन आया वो सभी डाटा से इंटू होना है। अब जैसे हम पढ़ रहे थे, एक विद्यार्थी के 40 अंक आए, और वही 40 अंक मान लो 10 विद्यार्थियों के आए हैं, तो बजाय उसको 10 बार जोड़ने के हम बारंबारता से अगर गुणा कर देंगे तो अपने आप ही वो 10 के 10 विद्यार्थियों का टोटल आ जाएगा। इसलिए जब सतत बारंबारता हो या असतत बारंबारता हो, सब कुछ वही का वही है, माध्य विचलन फर्क पड़ गया है तो केवल एफ का। नीचे भी जो टोटल डाटा है उससे डिवाइड ही होगा, लेकिन जो हमारा माध्य आया है, माध्य के द्वारा x को माइनस किया है, लेकिन वो x केवल 5 या 7 नहीं होते, बारंबारता से पता लगता है कि x कितनी बार है, इसलिए f से गुणा करने के बाद हम उसका टोटल करते हैं और फिर हम इसका माध्य विचलन निकालते हैं। आइए उदाहरण के द्वारा आगे सीखते हैं। माध्य के सापेक्ष हमें निकालना है और यहां मैंने जो उदाहरण लिया है वो सीधा वर्ग अंतराल का लिया है। वर्ग अंतराल के द्वारा हमें माध्य विचलन निकालना है, यानी ये सतत बारंबारता बंटन हो गया। तो सबसे पहला काम इस सतत बारंबारता से x पता करना। तो इसको हमें कैसे करना चाहिए मैं आपको पूरा इसका विधि बताता हूं। सबसे पहले आप यहां पर जैसा प्रश्न में दे रखा है प्राप्तांक या वर्ग अंतराल भी लिख सकते हैं, और ये है आपका 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60, 60 से 70 और 70 से 80। ये आपका वर्ग अंतराल हो गया। अब आपको F यानी बारंबारता दे रखी है। बारंबारता में 2, 3, 8, 14, 8, 3, 2, ये आपको F। अगर आपको वर्ग अंतराल दे रखा है तो सबसे पहला काम हमारा होता है x निकालना, और x निकालने के लिए जो असली विधि है वो क्या है, निम्न और उच्च दोनों सीमाओं को जोड़ करके दो का भाग लगा देते हैं। 10 और 20 का जोड़ 30, 30 का आधा किया तो 15 आ गया। लेकिन अगर आप थोड़ा सा ध्यान करें तो आपको एक और सुविधा हो सकती है। इस जो आपका उच्च सीमा है इसको ध्यान से देखें तो सभी में समान अंतर है, अगर ये सभी में समान अंतर हो तो इसके अंतर को पता कर लें, सबसे पहला काम। अगर अंतर देखा तो 10-10 का अंतर आ रहा है, इस 10 का आधा कर दें और 10 का आधा करने के बाद आप जो निम्न सीमा है इसमें जोड़ते जाएं तो आपके पास x अपने आप आ जाएगा। लेकिन ध्यान रखना, सावधानी क्या रखनी है, ऐसा ना हो कि यहां सभी में समान अंतर नहीं हो। तो यहां चूंकि सब में समान अंतर है तो हम आसानी से कर सकते हैं, और अगर नहीं हो समान अंतर तो तरीका दूसरा वही है, 10 और 20 को जोड़ा 30, 30 का आधा 15, 20 और 30 जोड़ा 50, 50 का आधा 25। लेकिन अगर मुझे सारा बराबर अंतर दे रखा है तो 10 का अंतर है, 10 का आधा हो गया 5। निम्न सीमा में 5 जोड़ते जाओ और लिखते जाओ। आगे देखें, 30 में 5, 35, 45, 55, 65 और 75। इस तरह से x का मान आप आसानी से पता कर सकते हैं। अब f और x मालूम है, यहां माध्य निकालने का जो एक नवीं और दसवीं कक्षा में आपने शुरू में पढ़ा कि एफ एक्स निकाल लिया, इनको f को x से गुणा कर लिया, टोटल कर लिया और कुल करके f के टोटल से भाग लगा दिया, माध्य पता हो गया। लेकिन अगर ये समान अंतर चल रहा है तो एक और विधि जो आपने दसवीं क्लास में पढ़ी है, उस विधि से अगर आपने माध्य निकाला तो आपको बहुत आनंद भी आएगा और आसानी से बिना ज्यादा गुणा भाग के आप माध्य निकाल सकते हो। इनमें आप लगभग बीच में देखें तो 45 है, तीन ऊपर हैं तीन नीचे हैं। जरूरी भी नहीं है कि एकदम बीच में आ जाए। अगर एकदम बीच में नहीं हो तो आप ऊपर वाली संख्या ले सकते हैं या उसके नीचे वाली संख्या ले सकते हैं। इसको हम मान लेते हैं ए, हमने मान लिया इसको ए। अब चूंकि मुझे यू निकालना है या डी, अपने अपने तरीके से, लेकिन इसका मान जरूर रखना x माइनस ए बटा एच। एच क्या होता है? इनका अंतर, बीच का अंतर। तो 10h 10 हो रहा है, a 45 हो रहा है। अब आप u का मान निकाल रहे हैं, मत निकालना क्योंकि जरूरी नहीं है। आपको सीधा 45 के आगे 0 लिखो, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, एक, दो, तीन। है ना स्मार्ट तरीका, सबसे आसान। अगर ये समान अंतर है तो 45 के आगे 0, ऊपर माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, नीचे प्लस एक, प्लस दो और प्लस तीन। अब जो आपको एफ एक्स करना था उस एफ एक्स की जगह आपको करना है एफ यू।
एफ यू करने से क्या होगा, देखो आसान है, सीधा गुणा करोगे, माइनस का छः, तीन को माइनस दो से किया माइनस छः, आठ को माइनस एक से किया माइनस आठ, चौदह को जीरो से किया जीरो, आठ को एक से आठ, तीन दूनी छः और तीन दूनी छः। ये तो बाई चांस की बात है जो मैं देख रहा हूं कि जितने माइनस में हैं उतने ही प्लस में आ गए, पर यह निश्चित है कि जरूरी नहीं है कि बराबर हो जाएं। ऐसा हो सकता है कि माइनस में थोड़े से ज्यादा आ जाएं या प्लस में थोड़े से ज्यादा आ जाएं। यानी आपको माइनस का अलग जोड़ना है, प्लस के अलग जोड़ने हैं, दोनों को घटाना है और घटा करके यहां इसका मान रख देना है सिग्मा एफ यू। फिलहाल ये जीरो आ रहा है 45 के कारण, पर आप अपने स्तर पर इसको पता कर सकते हैं, दोनों में आ सकता है, जीरो आए जरूरी नहीं है। इसके बाद माध्य का सूत्र एक्स बार, एक्स बार जब हमें करना है तो हमें पता है कि जैसे हम पहले करते थे सिग्मा एफ यू बटा सिग्मा एफ गुणा एच और ए सिर्फ आगे जोड़ देना है, क्योंकि ए हमने घटाया था, एच से भाग दिया था तो एच से गुणा कर दिया। अगर हमने इस तरह से निकाला तो हमारा माध्य ए जो 45 है, और चूंकि ये जीरो होने के कारण से सारा जीरो हो गया और एक्स बार आ गया 45, माध्य आ गया हमारा 45। अब जब माध्य 45 आ गया तब ध्यान करें, यही तो टारगेट था हमारा, जो शुरू का टारगेट था कि माध्य पता करना। तो जब ये डाटा दे रखे हों तो पहला काम माध्य निकालने का। अब क्या करना है, अब हमें एफ के साथ चूंकि x माइनस एक्स बार निकालना है, लेकिन इसको निकालने के लिए हमें पहले x माइनस एक्स बार निकालना होगा। और x माइनस एक्स बार कैसे निकलेगा, x का मान ध्यान रखना है ये, अब वर्ग अंतराल को भूल जाना, x ये है, f ये है, लेकिन पहले हमें x माइनस एक्स बार यानी 45 15 में से माइनस करना है, तो हमारे पास आ गया माइनस तीस। फिर हमने 25 में से किया माइनस बीस, पैंतीस में से किया माइनस दस, पैंतालीस में से किया ज़ीरो, पचपन से किया दस, बीस, तीस। ये हमारा रहा x माइनस एक्स बार। इस सबको जब हम गुणा करेंगे f से, f का मतलब दो से, तीन से, आठ से, चौदह से, आठ, तीन और दो, इनसे गुणा करके हम जब इन्हें जोड़ देंगे वह हमारे पास वो डाटा आ जाएगा कि x माइनस एक्स बार एफ से गुणा हो गया। लेकिन यहाँ जो सावधानी पुनः रखनी है वो क्या कि मॉडुलस है, इसलिए इन सबको प्लस लेना है, बस इतनी सी सावधानी रखनी है। सूत्र में मापांक है, निरपेक्ष मान है, इसलिए इसको मॉडुलस में लेना है। एफ से गुणा करना है और अब जब गुणा कर लेंगे तो तीस दूनी साठ, बीस तिया साठ, दस आठ अस्सी, ये तो जीरो हो जाएगा, फिर से अस्सी, साठ, साठ, और इनका टोटल करके हम sigma F X minus X bar का मान पता कर सकते हैं। एक बार देख लें, छः और छः बारह, आठ बीस और बीस चालीस, यानी ये हो गया हमारे पास चार सौ। एफ और मापांक के साथ x माइनस एक्स बार का टोटल 400 हो गया। मानक विचलन निकालने के लिए हमें केवल इसमें अब भाग देना है सिग्मा एफ का, और सिग्मा एफ का भाग देने के लिए एफ को भी टोटल कर लेते हैं। दो और तीन पाँच, आठ तेरह, चार सत्रह, सत्ताईस, आठ पैंतीस और पाँच चालीस। तब हम लिख देंगे माध्य विचलन अबाउट मीन हमारे पास हो जाएगा sigma F X minus X bar का मान 400 बटा एफ का टोटल 400 और ये कट के हमारे पास आ गया 10। इससे क्या अर्थ हुआ कि जो डाटा है उसमें जो विचलन है वो केवल 10 है। एक विशेष बात, जब विचलन निकालते हैं इससे ये पता भी लगता है कि कौन सा मान हमारा ज्यादा उपयोगी है, ज्यादा सही है, जिसका विचलन ज्यादा आता है वो ज्यादा स्थायित्व नहीं माना जाता। तो इस तरह से हम माध्य के सापेक्ष विचलन निकाल सकते हैं। एक बार पुनः जब माध्य के सापेक्ष निकालें, अगर हमें वर्ग अंतराल दे रखा है तो वर्ग अंतराल के बाद x निकाल करके fx करें, fx करके उनका माध्य निकालें। अगर आसान तरीके से करना चाहते हैं तो u करके अगर इन सब में समान अंतर है तो ऐसा करें और आसानी से आप इस माध्य विचलन को पता कर सकते हैं। अब देखते हैं माध्य के बजाय अगर माध्यिका होती तो हम कैसे करते। आइए आइए अब देखते हैं निम्नलिखित आंकड़ों के लिए माध्यिका के सापेक्ष माध्य विचलन ज्ञात कीजिए। तो यहां हमें वर्ग अंतराल दे रखा है और बारंबारता दे रखी है। तो सबसे पहला काम हमने वर्ग अंतराल लिखा जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास और पचास से साठ। हमने बारंबारता भी लिख ली छः, सात, पंद्रह, सोलह, चार और दो। माध्यिका निकालने के लिए हमें इसकी संचयी बारंबारता की जरूरत पड़ेगी, सी एफ। अब सी एफ निकालने के लिए जैसा आप जानते हो, सबसे पहले छह, छह में हम सात जोड़ेंगे, तेरह में पंद्रह जोड़ा अट्ठाईस, अट्ठाईस में सोलह, तो अट्ठाईस और छह चौंतीस और दस चवालीस, चवालीस में चार जोड़ा अड़तालीस और दो पचास। चेक करने के लिए आप एक काम कर सकते हो, इस एफ का भी टोटल कर लें। अगर ये पूरा पचास आ जाता है तो इसका मतलब आपका ये टोटल ठीक है। इसके बाद जब आपने सी एफ निकाल लिया, चूंकि ये वर्ग अंतराल के रूप में है, अगर वर्ग अंतराल नहीं होता तो सीधा एक्स होता तो आप इस 50 का आधा करते और 50 का आधा करने पर 25वां आंकड़ा और फिर 26वां आंकड़ा, 25 का डाटा 26 के डाटा को प्लस करके आधा करते, तब आप माध्यिका निकालते। लेकिन वर्ग अंतराल में चूंकि एक पूरा 10 का अंतर है, इसलिए इसके लिए जब हम माध्यिका निकालते हैं तब जो हमारा सूत्र होता है वो होता है जो माध्यिका वर्ग है उसकी निम्न सीमा n बटा दो माइनस सी एफ बटे में एफ गुणा एच।
अब ये क्या क्या है? सबसे पहले 50 का आधा करते हैं, 25 हो गया। यहां हम सीएफ में चेक करते हैं कि 25 कहां होगा, तो हमें तो कहीं 25 नजर नहीं आ रहा, लेकिन संचयी बारंबारता का मतलब है 13 तक, तो 13 तक 6 से ज्यादा और 13 तक दूसरा वर्ग अंतराल, 13 से ज्यादा यानी ज्यादा 13 के बाद और 28 तक तीसरा वर्ग अंतराल, 28 से ज्यादा और 44 तक चौथा वर्ग अंतराल। तो हमें तो 25 चाहिए, तो 25 के लिए अच्छा हो कि आप यहां पर ऐसे आयत बना लें। लेकिन जो सीएफ है वो ना तो इसका आधा होगा ना ये 28 होगा, तो फिर सीएफ कौन सा होगा? इसके ऊपर वाला जो डाटा है ये सीएफ होता है हमारे लिए, और जो वर्ग अंतराल में आया है ये आपका एफ हो गया और ये आपका एल हो गया, निम्न सीमा। इन सब का मान वहां रख करके हम सबसे पहला काम करेंगे माध्यिका निकालने का। तो एल का मान 20 है और एन बाई टू तो 25 है ही, माइनस ऊपर जो सी एफ है वो है 13 बटे बारंबारता हमारी है 15 गुणा 10। जब हम इनको हल करेंगे तो हल करने के लिए सबसे पहले इसको काट लेते हैं और उसके बाद 20 जमा 25 में से 13 गए तो 12 गुणा दो बटा तीन, तीन चौका बारह। इस तरह से हमारे पास आ गया चार दूनी आठ और बीस अट्ठाईस। माध्यिका हमारे पास आ गई 28। अब एक बार सूत्र याद करें, मीन डेविएशन अबाउट मीडियन, इसमें हमारा होगा सिग्मा एक्स माइनस एम बटा एन या सिग्मा एफ। लेकिन एफ तो है ना, इसलिए हमें एफ से इसको गुणा करना ही होगा। तो हमें क्या करना, सबसे आसान तरीका है कि इसके बाद आप अब x पता करें। 0 और 10 के बीच में 5, 10 और 20 के बीच में 15, 20 और 30 25, पैंतीस, पैंतालीस और पचपन। फिर x माइनस एम पता करना है, लेकिन मॉडुलस में। मॉडुलस का मतलब सारे प्लस में लिखना है। 28 आया था तो हमें 5 माइनस अट्ठाईस करना है, अर्थात 23 प्लस में। जब मुझे 15 माइनस करना है तो वहाँ मेरा आ गया 13। 25 में से माइनस करना है तो 3, 35 में से माइनस करना है तो 28 और 2 30 और 5 यानी 7, 45 में से माइनस करना है तो 17 और 55 में से करना है तो 27। इस तरह से x माइनस एम हम पता कर सकते हैं। और जब x माइनस एम आ गया फिर हम f से गुणा कर देंगे x माइनस एम को, और जब भी ये आएगा f के साथ गुणा करके उसका जो टोटल होगा f x माइनस एम, इसका हम यहाँ उपयोग करके सिग्मा f से भाग करके हम इसका मानक विचलन पता कर सकते हैं। तो मानक विचलन अगर हमें वर्गीकृत डाटा दे रखे हो, ग्रुप डाटा हो, तो पहले माध्यिका निकालना, माध्यिका निकालकर f से गुणा करके x में से माइनस करके f से गुणा करके आसानी से हम इनको पता कर सकते हैं। तो आज हमने क्या-क्या देखा, आइए देखते हैं। हमने देखा कि जो वर्गीकृत आंकड़े हैं उसका जो विचलन निकालते हैं, तो विचलन निकालने के लिए दो तरह के बारंबारता बंटन हमारे ग्रुप डाटा होते हैं, जिसमें एक असतत और एक सतत। इन दोनों में अगर हमें माध्य के सापेक्ष चाहिए तो सब कुछ पुराना मेथड है, x में से माध्य माइनस करना, मॉडुलस में लेना और उसको f से गुणा करके टोटल करना है। इसी प्रकार यदि माध्यिका से करना है तो x माइनस एम एफ से गुणा करना, एक बटा एन। बस इस मापांक के निशान को नहीं भूल जाना, अर्थात सब कुछ प्लस में आएगा। उम्मीद है इस तरह से ग्रुप डाटा यानी वर्गीकृत डाटा का भी आप आसानी से हर प्रश्न कर पाएंगे। धन्यवाद।